नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं आज के Kark Rashifal के बारे में कि आज का दिन Kark rashi वालों के लिए कैसा रहेगा। दोस्तों वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को भी दबाएं, जिससे आप तक समय समय पर महत्वपूर्ण Rashifal पहुंच सके। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों का आज का दिन।
आज आप शारीरिक और मानसिक रूप से अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे तथा अपने काम को एक नया रूप देने के लिए और अधिक रचनात्मक तरीके अपनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ ही अपनी जीवन शैली को और अधिक उन्नत करने के लिए प्रयत्नशील रहना आपको सफलता प्रदान करेगा। जी हाँ दोस्तों, आज नजदीकी लोगों और उच्च अधिकारियों तथा सम्मानित लोगों से संपर्क बनाकर रखना आपके व्यवसाय के लिए काफी फायदेमंद साबित होगा। जी हाँ दोस्तों, इससे आपको अच्छे ऑर्डर और बड़े अनुबंध भी प्राप्त हो सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों को ज्यादा काम के कारण ओवरटाइम भी करना पड़ सकता है। आज आपके लिए क्या नेगेटिव रहने वाला है? आज किसी प्रॉपर्टी या रुपए पैसों के लेन देन को लेकर कुछ वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। आज आप रुपए पैसों के लेन देन से बचें। किसी भी समस्या को आपसी सहमति से हल करने की कोशिश करेंगे तो ज्यादा उचित परिणाम हासिल होंगे। आज आपका घर परिवार कैसा रहेगा? आज आप अपनी जिम्मेदारियों को बहुत ही संजीदगी और गंभीरता से पूरा करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज आपको कोई शुभ समाचार भी मिल सकता है। आपको परिवार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण फैसले लेने पड़ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, समाज में आपकी अच्छी पहचान बनेगी। बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। माता से कोई लाभ मिल सकता है, इससे आपका मन अति प्रसन्न रहेगा। जीवन साथी से नजदीकी बढ़ जाएगी। जीवन साथी आपको हर कार्य में सपोर्ट करेंगे। बच्चे आज विद्या अध्ययन में रत रहेंगे। भाई बहनों का सपोर्ट और प्यार आपको प्राप्त होगा। घर परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। आपका व्यवसाय कैसा रहेगा? आपके सफल प्रयासों से व्यापार में लाभ के योग रहेंगे। व्यापार में कुछ कमी तेजी देखने को मिलेगी। किसी नए व्यवसाय से अधिक लाभ मिलने की संभावना नजर आ रही है। लॉटरी और शेयर बाजार से भी लाभ मिलेगा। धीरे धीरे धन का प्रभाव बनेगा। इससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। आपकी LOVE लाइफ और दाम्पत्य जीवन कैसा रहने वाला है? आज दाम्पत्य जीवन काफी अच्छा रहने वाला है। आपका जीवन साथी आपको खुश रखने का हर संभव प्रयास करते नजर आएंगे और आप भी हर कार्य में उनका सपोर्ट करेंगे। इससे आपके संबंधों में घनिष्ठता बढ़ेगी। आज का दिन LOVE लाइफ के मामलों में कुछ सामान्य रहेगा। किसी पुरानी बात को लेकर मनमुटाव की स्थिति बन रही है, लेकिन जल्दी ही इससे छुटकारा मिल जाएगा और आप फिर एक साथ होंगे। आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा? दोस्तों, इस समय स्वास्थ्य का अधिक ध्यान रखने की आवश्यकता है। कोई पुरानी स्वास्थ्य संबंधी समस्या उत्पन्न हो सकती है। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें और अधिक स्वस्थ रहने के लिए नियमित योग करें, प्राणायाम करें, व्यायाम करें और स्वस्थ रहें। आज आप ये विशेष उपाय अवश्य करें। वानरों को भुने हुए चने खाने को डालें और सुबह के समय सूर्य को जल अर्पित करें। इसके साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ करें। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र पूर्ण हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली अवश्य लिखें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ और मंगलकारी हो।